में शादी का समारोह शुरू होने जा रहा है। मुकेश अंबानी और नीता अंबानी के बेटे anant ambani की शादी 12 जुलाई को होगी। मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में अनंत और राधिका भारतीय परंपराओं के साथ विवाह के बंधन में बंधेंगे।
समारोह वो 12 जुलाई की तारीख होगी जब anant ambani और Radhika Merchant एक दूसरे के साथ शादी के पवित्र बंधन में बंधेंगे। शादी का समारोह भव्य तो होगा ही, पूरे आयोजन में हिंदू वैदिक रीति रिवाज और भारतीय परंपरा की झलक हर मौके पर नजर आएगी। अनंत और राधिका की शादी का सेव द डेट निमंत्रण पत्र मेहमानों तक पहुँचने लगा है। शादी के तमाम समारोह मुंबई में होंगे। जियो वर्ल्ड सेंटर में तीन दिनों का भव्य समारोह होगा। 12 जुलाई को अनंत और राधिका का शुभ विवाह होगा। इस समारोह में मेहमानों के लिए ड्रेस कोड होगा, भारत की पारंपरिक ड्रेस। 13 जुलाई को शुभ आशीर्वाद का कार्यक्रम होगा। इसमें मेहमानों के लिए ड्रेस कोड भारत की पारंपरिक ड्रेस होगा। और 14 जुलाई को मंगल उत्सव कार्यक्रम होगा, जिसमें भारतीय चिक ड्रेस कोड ड्रेस कोड के तौर पर रखा गया है। शादी का वेन्यू सामने आने के बाद उन तमाम अफवाहों पर ब्रेक लग गया जिसमें कयास लगाए जा रहे थे कि अंबानी परिवार की यह शादी देश से बाहर किसी खास लोकेशन पर होगी। लेकिन अब यह साफ हो गया है कि शादी से जुड़े तमाम समारोह आमची मुंबई में ही होगा। मुंबई के जियो वर्ल्ड सेंटर में होने वाले इस भव्य शादी समारोह की तमाम तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं और अब लोग उस घड़ी का इंतजार कर रहे हैं जब वो सदियों पुरानी परंपराओं को इस शादी समारोह में पूरा होते देखेंगे। ये आयोजन इतना भव्य होगा जो पारंपरिक शादियों का चलन स्थापित करेगा। पारंपरिक वैदिक हिंदू रीति रिवाज से होने वाले इस शादी को पूरी दुनिया देखेगी। पूरी दुनिया से आने वाले दिग्गज मेहमान हिंदू मानकों से होने वाले इस शादी समारोह के गवाह बनेंगे।